नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखर्णा उमियोपेथिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे उस बुराई की कि जो आप करके अपने सरीर को खतम करते हैं और उस बुराई को रखने से अपने जो सुभाव अपने बेहिवियर होता है उससे औरों का जीना भी मुश्किल करते हैं अपना भी जीना मुश्किल, अपने पैसे का नुकसान, अपने स्वास्त का नुकसान अपने रोटीन का नुकसान और साथ में दूसरों का भी रहना दूभर रहना मुस्किल और वहाँ बुराई है अल्कोहल का इंटेक दारू पीना मदिरा का सेवन करना यहाँ इसी बुराई यह साथियों जो आपके लिवर को कभी न कभी अगर आप जादा पीते हैं तो सिरोसिस तक पहुचा देती है होमियोपैथी में बहुत कारगर दवाएं हैं अल्कोहल को इंटेक को खतम करने की यहाँ जो दारू पीने की स्थिति है इसको खतम करने की यहाँ साथियों ऐसी बुराई है जो शुरू में जहां तक हम देखते और समाज में वाच करते हैं कि पहले आपके जो इस्टमित्र होते हैं आपके साथ ही होते हैं वह इसको आपके साथ जोड़ते हैं तो पहले आपको इसकी लट-लगती है उसके बाद आपको पहले दारू फ्री में मिलती है और चबबक पीता है तो यही दारू आपको फिर पाई से देखे खरीजनी पड़ती है तोरों ही परिस्तितियों में आपके लिवर को आप नुकसान पहुचा रहे हैं लिवर सिरोसिस की तरफ जा रहे हैं क्योंकि एलकोहल का जो डाइजिशन होता है वो सीधे लिवर में होता है इसलिए एलकोहल सीधे liver में जाता है और आपको liver को नुफसान पहुचाता है तो हम आपको बताएंगे आपको एलकोहल को आपसे दूर करने की आपको अराम देने की और इस बुराई से अपने को पिलस समाज को बचाने की अपने यादतों के कारण दस कारगर होमियोपैथिक दवाएं ये साची हो बात मैं कहना चाहूँगा यहां पर यहां दवाएं आपके जनकारी मात्र के लिए हैं इन दवाओं पे ध्यान जरूर दें इनका अध्यान भी करें लेकिन किसी डाक्टर से प्रिस्काइब कराके यहां दवा लें और जल्दी से जल्दी अपनी उस समाजिक बुराई को छोड़ दें जो इस महगाई के दौर में आपको उसी समाज में जिसने आपको दे रहा है आपको लगता होगा आज के लेक्टरेंड है वन फॉर मी वन फॉर माई फैमिली एक पैक अपने लिए एक पैक परिवार के लिए और एक सोसल कल्चर हो गया है लेकिन यहाँ सोसल कल्चर अच्छा नहीं है यहाँ समाज को हरास की तरफ लिए जा रहा है और आप अपने अगल बगल होते देख रहे होंगे यह चीज कभी होता होगा कि आपका बड़ा अच्छा साती रहा होगा आपने सुना होगा या डारू ज्यादा पीने लगा तो चल बसा तो उस इस्सिती में आप ना आएं क्योंकि आपका एक परिवार भी है यह वीडियो उसी बात को डेडिकेटेड है पेश करते हैं आपके सामने होमियोपैथी में अल्कोहल की लग को छुडाने की दस कारगर होमियोपैथिक दवाएं साथ यह अल्कोहल को छुडाने की बहुत कारगर होमियोपैथिक दवा उस इस्तिती की है कि जब आपने अभी-अभी अल्कोहल पीना शुरू करा हो, माली जब आपने अल्कोहल पीना शुरू करा है, दारू पीना शुरू करा है, अगर हम उसको थोड़ी डेरोग्रेट्री भाषा में बोले, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि इस भाषा का इस्तमाल करा जाए, आपको सु में अपनी आदत को छोड़ देने की बहुत कारगर दवा है नक्स वोमिका आप नक्स वोमिका थर्टी दो दो बून दिन में तीन बार ले लें आप देखेंगे कि आपका आलकोहल लेने की आदत खतम हो गई और आपको उसकी क्रेविंग खतम हो गई और आप इनीसियल बचा लिया और अपने को बचा लिया नक्स वोमिका की डगव द चॉइसों से स्टी में है जब आपने अभी शुरूबात करियों इंसिपेंट स्टेश पर आपका दारू पीना शुरू हुआ हो तो आप यहां दवा ले सकते हैं यहां दवा साथियों उनके लिए भी है जै अप यह दवाओं की दो मुन दालके किसी को पड़ा सकती है आप उसको बिना बताय कर सकती है कांफुटेंस्ली कर सकती है और यह मानिए कि आप उसके साथ गलत नहीं कर रही है उसकी actors के लिए तो कोई बुराई निए जो भी आपको घर में दारू पी रहो उसके पाने में जाल के उसको पिलाना सुरू कर दिए आप देखेंगे कि उसका डारू पीने की जो आदत हेवा खत्म हो गई फिर एक सिटी आती है साथियों कि आपका स्रीर बेदम हो गया इतनी दारू जीवन में पी डाली कि आप सरीर में जान नहीं बची ना विल पावर बचा ना मेंटल स्ट्रेंथ बची ना फिजिकल स्ट्रेंथ बची अगर वाए सिटी एट उसको ठीक करने के हुमिपईथी में बहुत कारगर दभाए और दभा का नाम है पेट्रोलियम आप पेट्रोलियम वन येम की तीन खुराग पश्पश्यूंट के फासले पर वीकली उसे पुना उस वक्त जैसा लाएगी जब आपने जीवन की शुरुवात की थी फिर एक स्थिति आती है साथियों कि एल्कोहल की तलब बहुत जादा है उसके बीना रहे ही नहीं सकते तो अगर ऐसी सिटी आपके है कि आप एल्कोहल का इंटेक करें बीना नहीं रह सकते दारू पी सब्सक्राबर में दो-दोव्य दिन में तीन बार आप लेकर आप उस क्या कहते हैं उसको आप उस लद को उस डिजायर को उस क्रेविंग को चाहत को दारू पीने की खतम कर सकते हैं यहां दवा का सेवन करने से आपको आराम मिलेगा और आपका एल्कोहल इंटेक का यारू पीने की इच्छा ही नहीं बचेगी फिर शाथियों जो सबसे इंपॉर्टेंट इससी आती है दारू पीने पर वहां उती है लीवर की खराबी तो अगर अलकोहल इंटेक करतें पर आपका लिवर खराब हो रहा है तो लिवर को ठीक करने की और जो इसकी क्रेविंग है अलकोह पर जो खराब हुआ है दारू पीने के कारण अलकोहल इंटेक के कारण वह भी ठीक होने लगा एक स्थिति आती है साथियों आपने इत्ती दारू पी कि आपका बाडी में बहुत जादा टॉक्सिटी हो गई है तो अगर यहां इस्थिति है कि आपके बाडी बहुत जादा टॉक्सिक हुआ जारा है दारू पीने से अलकोहल के इंटेक से तो उस इस्थिति को ठीक करने यानि अपने बाडी के बैड इफेक्स आफ एलकोहल को खतम करने के लिए बहुत कारगर दवा है कैनबिस इंडिका आप कैनबिस इंडिका 30 पावर में दो दो बून दिन में दीन बार उसे इस्थिति में ले सकते हैं जब आप अलकोहल इंटेक अपना बहुत कर रहे हैं उससे आपका बाडी डी टॉक्सिफाई हो गया और आप डी टॉक्सिफाई करना चाहते हैं तो आप कैनबिस इंडिका ले लें और आगे से एलकोहल का इंटेक ना करें क्योंकि कहीं ना कहीं आपको हर पल हर पैग आपके सरीर को नुक्सान पहुचा रहा है यह आप जान लें फिर एक इस्थिति आती है साथियों की दारू पी और दारू पीने के बहुत देर तक उकाई आती रही दारू की भादत को खतम करने के लिए अगर आप में यहां नौजिया का सिम्टम है तो बहुत अच्छी दवा है और दवा का नाम है एंटिम क्रूड आप एंटिम क्रूड हम थार्टी पावर में दो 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 गून दिन में तीन बार ले लें आपका इलकोहल इंटेक के कारण होने वा दोबा रहता है अगर यहां इस्तिति किसी में हो आपके परिवार में तो आप उसकी मदद कर सकते हैं या वह व्यक्ति जो वीडियो देख रहा है और तो अपनी मदद कुद कर सकता है उसको बहुत छोटा सा काम करना है उसको नेंटरमी उसी एंग मियुड दवा जो है उसक खतम हो जाएगा उसमें एल्बूमिन प्रोटीन का प्रोडक्शन सुरू हो जाएगा अब इसके सारे सरी की कमजोरी दूर होके पूरी तरह स्वस्त ठीक हो जाएगा इसके बाद आप कि अब जो रेजिस्टेंस है उस पर चाहत है वहाँ नहीं खतम हो पारी तो अगर आप ऐल्कॉहल की ख्रेविंग को खतम करना चाहते हैं तो उसको खत्म करने की बहुत कारकर दबा एवेना सटाइबा है आप एवेना सटाइबा 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले लें आप देखेंगे कि आपकी जो अलकोहल की ग्रेविंग है वहार mentally आपकी खत्म हो गई और उसकी खत्म हो गई और वहार सबसे इच्छा तरीका है अलकोहल को छोड़ने का आपकी इच्छा शक्ती के साथ एक इस्टिती आती है साथियों की जब आप अलकोहल छोड़ने की कोशिस करते हैं तो आपके सर में दर्द होने लगता है तो अगर आपके हैडेक हो रहा है आप क्रानिक एलकोहल पीने वाले है और आपके सर में दर्द बना रहता है और छोड़ते हैं तो यहां सर में दर्द बढ़ जाता है तो उससी सिटी से पटने के लिए बहुत कारगर दवाए कॉफिया, कुरूडा आप कॉफिया 200 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार उस इस्थिती में ले सकते हैं कि जब आपके ऐलकोहल छोजनें पर सर में दर्द बना रहता हो या ऐलकोहल लेने पर भी सर में दर्द बना होता हो तो कॉफिया अप्टर्टक उचोईस है इसको लेके आप हेडेक को खत्म कर सकते हैं और अलकोहल की बुरी आदत को अपने से दूर कर सकते हैं फिर एक इस्थिती आती है साथियों की पूरा परिवारे दारू पीता है मतलब एक फैमिली हिस्ट्री है बाबा भी पीते थे पर बाबा भी पीते थे अब पिता जी भी पीते थे और लड़का भी पी रहा है तो अगर वह इस्थिती हो कि यहां मतलब उपर से चला आ रहा है अपने फैमिली ट्री में और नीचे तक अलकोहल पीने का एक फैशन ट्रेंड घर में है और अब आप उसको छोड़ना चाहते हैं जो कि समय की मांग भी है तो उस इस्थिती को भी ठीक करने की हुमियोपैथी में दवा है और दवा का नाम है एसिट सल्फिरिकम एसिटम सल्फिरिकम 30 पावर में दो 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 बून दिन में तीन बार आप ले लें उस इस्थिती में जब अलकोहल पीने की आपकी फैमिली हिस्टी हो पारिवारिक रूप से उपर से नीचे तक एलकोहल पीना चला आ रहा हो तो यहां दवा एसिटम सल्फिरिकम यहां आपके एलकोहल की क्रेविंग को खतम करके आपको ठीक कर देगी बाडी में हुए नुकसान की भरपाई करेगी और आगे आपको इसकी आदत या इच्छा को भी खत्म कर लाईगी देद्स्तिग ऑतीह साथिओं आप यलकोहल बहुत लेते हैं दारु पीते हैं उसका ऍंटेक करते हैं और उसके बाद आपकी नीद उड़गे अगर आप अलकोहल पीते हैं और आप इलकोहल छोड़ने कोसिस करते हैं तो आपकी नीन दोड़ आती है ईसको की दारू छोड़ने पर एलकोहल के इंटेक के बाद नीन दना रही हो और वहार राद भर परिसान बेचानी में रहता हो तो एपना साटाइवा उसकी लेटर काव तर चॉइस है यहां दबाकर स्टमाल करके आप उसकी नीद को ला सकते हैं उसके अल्कोहल इंटेक को चुड़ा सकते हैं और उसके जीवन को बचा सकते हैं पिने ही पीनी है अगर उसकेiquer आपमें क्रेविंग हाल और आप इल१कोहल काइड करना चाहते हैं तोंची में बहुत कारगार दवा है आपकी मदद करने की और दवा का नाम है कुर्कास रूबर आप Quirkus River का मदड इंचर 20-20 बून दिन में चार बार पी लें आप देखेंगे कि आपकी जो यह हैं इंटेंस क्रेविंग है दारू पीने के लिए यहां खतम हो गई और आप बिल्कुल ठीक हो गई मृष्य को खते हैं तो वहर अगह टीक करने के ईनटेक जरी जरी करने के जोषी यह पिर्दि होंने लगिए आप देखेंगे कि आपकी बेचैनी anxiety खतम हो गई आपका alcohol की लग भी छूट गई और आपके बॉड़ी में जो toxicity alcohol intake की कारण हुई है वहाँ भी खत्म हो गई कि एक इसाती हो आम की सिति में कि मरीज कई बार छोडने का प्रयास करता है लेकिन हर बार कर दोς कर देता है अगर यहाँ edited episode हो रहे हैं कि वहां जोर नीकुषिस करता है और को क्योंबर Series के लिए पर्मानेंट एल्कोहल की कुटिंग के लिए बहुत कारगरता है रहनें कुलस बल्बोसस थर्टी पाव में दो दो बून आप उसे सिर्थी में उस ऐसे मरीज को दे सकते हैं इसने बार बार एल्कोहल पुरने का प्रयास करा हो लेकिन छोड़ना पा रहा हो दस दिन बन रखता है पंदार दिन रखता है फिर इंटेक शुरू कर देता है तो रहनें कुलस बल्बोसस उसके लेड़ा का प्रयास को ठीक करके अल्कोहल की क्रेविंग को खत्म कर देगी फिर एक इस्तिति आती सातियों एल्कोहल पीने में दारू पीने में कि जो एल्कोहल पीने वाले तो उस शेकिंग या ट्रेमर को रोकने की हुमयोपेथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है हायोसाइमस नाइगर आप हायोसाइमस 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं उस इस्तिति में जब आपने बहुत दारू पी हो या पी रहे हो और आपको स्टेबिल कर देगी हायोसाइमस के पेशेंट में लैसिवस मीनिया भी होता है उसको कपड़े ना पहनने की इच्छा रहती है फिर एक स्थिति आती सातियों जब लोग मल्टिपिल नसा करते हैं दारू भी पी रहे हैं सिगरेट भी पी रहे हैं अभी इम चरस कि बहुत कारगर्दव है उपितaw एटों टे इन लाहें लिए उपिम तार्टी-दों दिन में एससे मरेष़ को दे सकते है जो पूराना दारू पीने वाला हो, क्रानिक दारू पीने वाला हो, क्रानिक अल्कोहल इंटेक वाला हो, विस्की पीने वाला हो, ओपियम उसकी डग of the choice है, यहाँ जो multiple नसे कर रहे हैं, कही तरह के नसे बगती एक साथ कर रहा है, सब को छुडाने में मदद करेगी ओपियम का एक सिंटम ये भी इसात्य हो कि ओपियम के मरीज को गले में छोखने स्थी महसнос होती है biraz ranking सबता है एक स्थिति आती है सात्यों जब एल्कोहल के मरीज होता वह डिपरेशन में चला जाता है अगर वह इस्तिति आ रही है कि कोई patient है, alcohol intake जादा करता हूआ, Dipshoresan में जा रहा है तो उसको डिप्रेशन से निकालने और alcohol की craving को खत्म करने कि और alcohol की आदत को खत्म करने की बहुत कारगर दबहा है Semicifuga Resymusa आपसे मिश्यफ्यूगा 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार उस मरीश को दे सकते हैं उसको इस दवा से बहुत फाइदा होगा और उसकी तंबा को इसकी अलकोहल लेने की आदत छूड़ चाहेगी ये सातियों कोई दवाएं थी अलकोहल की बुरी लत को छुड़ाने की मैं आपसे हाज जोड़ के विंती करता हूँ विनम्रे विंती करता हूँ कि अगर आप दारू पीते हैं तो आप इसको पीना छोड़ दें ये आपको आपके परिवार दोनों को खतम करने में बहुत सायग होगी हमने बहुत मौते दारू पीते लोगों की अपनी मेडिकल करियर में देखी हैं तो आपके यहां ना करें तो बहतर है ये कुछ दवाएं थी आपके लिए अलकोल को छोड़ने के संबन्द में अगर आपके मन में कोई क्वरी हो कोई क्वेश्चन हो तो आप यूटूब नोटिफेश्चन पैनल में अपनी कोई को लिख सकते हैं आपको उचित जवाब देने का पुरा प्रयास किया जाएगा या फिर हमारे वाट्सैप कर सकते हैं हमारे वाट्सैप नंबर 94-95-786-3806 पर उस परिवार जो किदारू पी रहा है कोई वेक्ति उसमें खास्तोर से मुखिया जो मेल होता है वो हमाँ आपकी संबेतना में आपके साथ हैं और यहां दमाएं उसी शंकला में मदद के लिए थी अगर आपको यहाँ वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा वीडियो को शेर करिएगा अपनी चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन दबा कर सबसे पहले सबसे नया वीडियो आते रहिएगा आपका हमारा आती देर साथ देने जूने और वीडियो को शेर करने के लिए बहुत बहुत आभार दनेवाद कर दो क्लिए साथ चैनल कर वीडियो सेह weet c हूप I च जबादान, वीडियो कर दोóc तून वा को शेर कर वाल रटनिक को शेर कर दोदो को क्लिए कर दो हाग बच्जब की का बंच दो कर दो कर दो कर दो कर दो